मेरा नाम दॉक्टर दीपक केड़कर है, मैं मनुविकार सेक्स रोग सम्मोहन और वेसल मुखी तग्य हूँ NLP और Hypnosis के माद्यम से लोगों को ठीक भी करता हूँ आज मैं आप से बात करने वाला हूँ, चिता या चिंता के बारे में क्या होता है कि हम 99% of the times, जाजा से जादा समय हम हमारे अतीत के बारे में सोचने में बिताते हैं पास के बारे में और जब जब पास के बारे में हम सोचते रहते हैं तब तब हमें वो विचार उनसे डिप्रेशन आता है, निराशा आती है, ऐसा होना चाहिएता है, वैसा होना चाहिएता है, मैंने ऐसा क्यों नहीं किया, वैसा मैं करता था, कभी-कभी मतलब ऐसा घुसा भी आ जाता है उसके बारे में, या कभी गिल्ट अपराधीपन की 99% of the time is we are thinking about the past, हम past के बारे में सोचते हैं, हो सकता है कि 0.9%, थोड़ा सा कुछ परसेंट है, हम future के बारे में सोचते हैं, future के बारे में आगे क्या होंगा और फिर सोचते नहीं उसके बारे में चिंता करते रहते हैं, मैं past होंगा की नहीं होंगा, मुझे नुकरी मिलेंगी क मेरी प्रमोशन होंगे की नहीं होंगी, मेरे लड़के को कुछ होंगा क्या, मुझे कुछ होंगा क्या, मुझे कुछ बिमारी होंगी क्या, मैं fail हो जाओंगा क्या, मतलब काफी सारी चिंता है, future के बारे में भविश्य के बारे में लगे रहती है, तो चिंता जब हम करते है तो चिंता जिवित आदमी जो है उसको जलाते रहती है और चिता जो है वो मुरे हुए आदमी को जलाती है तो जितना आप चिंता करोंगे उठता ज्यादा आपको जलन मतलब खुद जल जाओगे उसमें चिंता से आदमी जल जाता है और उसमें फिर जब चिंता करता है तो फिर छाती में धड़कन, पैर में पैर कापना, विचार करना, नीन नहीं आना, हाथ कापना, घबराट होना, जैसे काफी सारे विचार फिर भविश्य के बारे में आते रहते हैं और फिर उसमें काफी चिंती दोके, पूरी आती नीरोसिस नाम की बिमारी, मतलब चिंता रोक अदमी को हो सकता है, तो वहीं हमने इसका काउंसिलिंग के, साइको तिरपी के, अनस अव्चर के, उसका इलाज महां के, कुछ थोड़ी भार थोड़ी बहुत दबाई दे दिया, तो उसका जो चिंता जो हरी है वो कम हो जा तो उसके बारे में उसका वहीं कांसिलिंग किया, वहीं उसका मांग सब्चार किया, बहुत जादा जी दिख रहा है तो उसकी वहीं दवा दिया, और उसको वहीं के वहीं रोग दिया, सपोर्ट किया उसको, तो वह डिप्रेशन में आदमी जाएंगा नहीं, क्योंकि हम जब future के बारे में सोचते है, पास के बारे में सोचते है, तो वरतमान में मौझूद ही नहीं है, वरतमान में रहते कहा है, तो हम वरतमान में रहना सिखेंगे, वरतमान में आना सिखेंगे, अभी क्या है, राइट नाओ, अभी क्या है, वहा हम रहना सिखेंगे, तो कोई बीमारी है ऐसा हम कह सकते हैं कि बहुत जाला सोचता है पास के बारे में और दुखी होते रहता है या बहुत जाला सोचता है फूचर के बारे में भाईशे के बारे में और वो उसकी परसेलिटी एंग्शिस परसेलिटी है तो यह दोनों भी परसेलिटी है फूचर के बारे में और पा उसके लिए काफी सारे साइकेटरिस मोज़ुद रहते हैं साइकॉलाजिस्ट रहते हैं और उनके तरफ से आपने इलाजेदी कर लिया उसका सपोर्ट ले लिया तो भूंगा ने क्योंकि क्या आदमी इतना चिंतित है कि आगे क्या होंगा क्या होंगा अंसरटन्टी है पता न तो वैसे काफी सारे लोग होंगे कि इनको इस तरह का प्रॉब्ले होंगा जरूर वीडियो आपके फेस्बूक के ओपर वाटसेप के ओपर जरू शेयर कीजिएगा इसमें वो लोगों को मदद होंगी कि जो ऐसे तकलीब में है जो कुछ अपना कुद का इलाज करना चाहते है कुछ अपने सलह लेना चाहते है तो उनका वो जीवन खुशी से जी सकेंगे और एक भारत का नवनिर्मान कर सकेंगे यह विक्तियती काम में आते है तो बहुत ज्यादा प्रॉड़क्टिविटी हमारे समाज की बढ़े जाएगे और हमारे देश आगे बढ़ेगा तो ज